स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल medicine review में, जहां आप पाते हैं सभी दवाइयों का रिव्यू। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे synriam tablet के बारे में, जो कि मलेरिया बुखार को ठीक करने के लिए काफ़ी अच्छी और जानी मानी टैबलेट है। तो दोस्तों आज हम इसी के बारे में सीखेंगे कि इसके क्या क्या यूजेज हैं और इसकी डोज और साइड इफेक्ट क्या रहते हैं, और वीडियो के लास्ट में जानेंगे कि इस टेबलेट को लेने से पहले क्या क्या सावधानियां रखनी होती हैं। तो इन्हीं सभी बातों के बारे में आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो अगर आप इस synriam tablet के बारे में पूरी जानकारी चाहते हैं तो मेरी वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो दोस्तों सबसे पहले बात अगर जो है synriam tablet की करें तो इसे जो है सन फार्मास्यूटिकल्स बनाती है और ये कॉम्बिनेशन टेबलेट है। इसमें arterolane एक सौ पचास एम जी और piperaquine सात सौ पचास एम जी दिया होता है। इसकी प्राइस की बात करें तो ये आपको तीन टेबलेट की स्ट्रिप दो सौ दस रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाती है। तो दोस्तों इसमें जो arterolane दिया होता है ये शरीर में मलेरिया के रोगाणुओं की संख्या को घटाता है। यह एक कृत्रिम ट्राइऑक्सिलिन यौगिक है। यह खून में मौजूद होने पर सभी चरणों में मलेरिया परजीवी फाल्सीपेरम को तेजी से मारने लगता है। साथ ही दोस्तों इसमें piperaquine दिया होता है। यह बिस्क्विनोलाइन एंटी मलेरियल नामक दवाओं की श्रेणी से संबंध रखता है। यह परजीवी को संक्रमण के दौरान उत्पन्न होने वाले उसके खुद रासायनिक कचरे से मार डालता है। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे इसकी यूजेज के बारे में कि इस टेबलेट का उपयोग किन किन कंडीशन को ठीक करने के लिए किया जाता है। तो इस टेबलेट का मुख्यतः उपयोग जो है मलेरिया फीवर को ठीक करने के लिए किया जाता है। दोस्तों मलेरिया बुखार मच्छरों से होने वाला एक तरह का संक्रामक रोग है जो फीमेल एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है। यह एक ऐसा बुखार है जिसमें रोगी को बहुत ज़्यादा ठंड लगती है और सिर दर्द के साथ साथ बार बार बुखार आता है। इसमें बुखार कभी कम हो जाता है तो कभी दोबारा आ जाता है। इसमें व्यक्ति को बुखार के साथ साथ उल्टी और दस्त भी होने लगते हैं। तो इस मलेरिया फीवर के ट्रीटमेंट के लिए यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा दी जाती है। साथ ही दोस्तों फाल्सीपेरम मलेरिया में भी इस टेबलेट का प्रयोग लिया जाता है। इस बुखार में भी व्यक्ति को बहुत तेज ठंड लगने के बाद बुखार आता है, साथ ही सिर दर्द के साथ उल्टियाँ और दस्त भी होने लगते हैं।
दोस्तों, ये फाल्सीफेरम बुखार जो है काफ़ी खतरनाक मलेरिया बुखार होता है। इससे पीड़ित व्यक्ति को मालूम ही नहीं चलता है कि वो क्या-क्या बोल रहे हैं। तो इस फाल्सीफेरम मलेरिया के इलाज के लिए भी यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा दी जाती है। साथ ही दोस्तों, सेरिब्रल मलेरिया में भी इस टेबलेट का प्रयोग लिया जाता है। सेरिब्रल मलेरिया, जिसे हिंदी में हम दिमागी बुखार भी कहते हैं, दिमागी बुखार को इंसेफेलाइटिस और ब्रेन फीवर के नाम से भी जाना जाता है। यह मस्तिष्क के ऊतकों में सूजन होने पर होता है। मस्तिष्क में सूजन आने की सबसे कॉमन वजह जो है वायरल इन्फेक्शन होता है। इसमें व्यक्ति को तेज ठंड लगने के बाद बुखार आता है। तो इस दिमागी बुखार के इलाज के लिए भी यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा दी जाती है। तो दोस्तों, ये थे इसके कुछ यूजेज। हो सकता है ये जो मैंने यूज बताए, इन यूजेज के अलावा भी डॉक्टर अपने अनुभव के हिसाब से किसी और प्रकार के बुखार के इलाज के लिए इस टेबलेट का प्रयोग करें। तो आप जानते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में कि इस टेबलेट को लेने से क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं अगर किसी व्यक्ति को होते हैं तो। तो इसके साइड इफेक्ट जो है उल्टी मतली होना, पेट दर्द होना, भूख में कमी आना, अपच, खांसी होना, चक्कर आना, सिर दर्द होना, शरीर पर लाल चकत्ते होना, धुंधला दिखाई देना जैसी समस्याएं हो सकती हैं। ये या इसके अलावा भी अगर आपको कोई अनवांटेड इफेक्ट दिखाई देता है तो इस टेबलेट को लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर की सलाह लें, जहां से आपको फर्दर ट्रीटमेंट दिया जा सके। तो दोस्तों, अब वीडियो के अगले पार्ट में जानते हैं इसकी डोज के बारे में कि इसकी डोज किस हिसाब से दी जाती है। तो दोस्तों, जैसा कि यह तीन टेबलेट की स्ट्रिप आती है तो उसमें अडल्ट व्यक्ति को जो है एक टेबलेट दिन में एक बार लेने की सलाह दी जाती है और इसे लगातार तीन दिन तक लेने की सलाह दी जाती है। और इस टेबलेट को अगर आप जो है दूध से लेते हैं तो ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलता है। इसकी डोज के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप अपने डॉक्टर की सलाह भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, अब वीडियो के लास्ट में जानते हैं कि इस टेबलेट को लेने से पहले क्या-क्या सावधानियां रखनी होती हैं। तो उसमें अगर कोई व्यक्ति जिसे कोरोनरी आर्टरी डिसीज नाम की बीमारी है तो उसे यह टेबलेट नहीं लेनी चाहिए। इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति को लीवर, हृदय या गुर्दे से जुड़ी कोई बीमारी है तो उसे भी यह टेबलेट नहीं लेनी चाहिए। साथ ही अगर किसी व्यक्ति को डायबिटीज़ है तो उसे भी यह टेबलेट नहीं लेनी चाहिए। तो दोस्तों, ये था हमारा synriam tablet का रिव्यू। अगर आप इससे जुड़ी और भी कोई जानकारी चाहते हैं तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आज की वीडियो में इतना ही। तो thanks friends and Vande Mataram.